मेरे चानल पर आप सभी का स्वागत है आप लोग कैसे हो आप लोग सब ठीक होंगे अच्छे होंगे बढ़िया होंगे तो आज मैं आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही यूसफुल वीडियो जो हमारे घर में बहुत सारे ऐसे हम लोग अगर कुछ कामान या कुछ सीजे पर्टेस करते हैं तो हमारे घर में बॉक्सिस जम्मा हो जाते हैं जो कार्ड़ूर्ड के बॉक्सिस यूज करते हुए मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रहे हूँ कुछ प्यारे प्यारे और बहुत ही यूसफुल ओर्गेनाइजर हैं जिसका यूज करते हुए आप घर की बहुत सारी चीजे ओर्गेनाइज भी कर पाएंगे और जहां पर भी रखेंगे उस को कि आज का वीडियो अप लोगों को पसंद आए अगर पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजे और हाँ जो भी मेरे चानल पर नए हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए बिना किसी देरी के चले तो स्टार्ट कर रही हूं तो यहां पर मैंने कार्ट बोड का यह बॉक्स ले लिया है लेकिन यह बहुत ही जादा खराब हालत में था तो सबसे पहले तो इसके में फ्लैपर जो रहते हैं उन्हें कट कर लूँगी और यह बहुत ज्यादा डामेज होने के कारण इसमें बिल्कुल भी मजब बनाते हैं तो कम से कम कुछ महिनों तक ज्यादा लंबे समय तक हमें उनका यूज करते हैं आना रहना चाहिए इसलिए मैं मजबूती देने के लिए उपर से यह कार्ट बोड के पीसे लगा दे रही हूं और अगर आपके पास में अच्छी कॉलिटी का या अच्छी में कार्ट बोड है या कार्ट बोड का कोई बॉक्स है तो उसे आपको यह करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह डामेज होने की वज़े से बहुत ही खराब हो गया था तो इसलिए मैंने यह उपर से लगा दिया है फेवी कॉल और मास्किंग टेप की हेल्प से अभी इसे म मैं राप कर दूँगी यह मेरे पास में कुछ गिफ्ट रैप पेपर से उनका यूज करते हुए मैं इने राप कर लूँगी और यह कुछ कार्ट बोड के पीसे मैंने कट कर लिये उसके अंदर मुझे शेल्फ जैसे शेल्फ टाइफ में बनाना है तो उसके लिए मैंने कु कुछ बड़ी साइज में चीजे रखनी आप इसका यूज ड्रेसिंग टेबल पर भी कर सकते हैं कवर्ड में भी कर सकते हैं और अगर आपके कुछ बड़ी साइज की बॉटल वगरा रखनी है तो उसके लिए आप एक कार्ट बोड का पीस एक पार्ट हटा कर आप एक ही सिं इस लेश को मैं यहां पर ऐसे लगा दूँगी तो यहां पर मैंने होल कर दिया है लेश लगाने के लिए और यहां पर ग्लूगन की हेल्प से इसे स्टिक कर दूँगी ताकि इसमें अच्छी खासी मजबूती आए अगर उपर से मैं चिपकाती तो यह अगर बानने के आपना दिखे अभी बाकी की जो सामने का बॉक्स था उसे भी मैंने लेश लगा कर डेकोरेट कर लिया है और इसके पैरों के लिए जो स्टाइन रहता है उसके लिए मैंने छोटे जो बॉटल की कैप्स रहती है उन्हें कलर करके यहां पर लगा दिया है तो उनके पैर बन और यह अच्छे से stable हो गया है तो यह ऐसे करके मैंने first organizer बना दिया है अब यह organizer ready है बढ़ते है आगे next organizer बनाने के लिए मैंने square shape में box ले लिया है और इसकी condition बहुत ही अच्छी है अच्छी condition में है यह box तो मुझे उपर से cardboard के pieces लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो इसे सबसे पहले तो इसके जो flappers रहते हैं वो cut कर लूँगी और यह cut हो जाने के बाद में मेरे पास में यह craft paper है तो craft paper इस पर मैं लगा दूँगी इसकी जगा पर आप gift paper या wall paper का भी use कर सकते हैं अभी मेरे पास में craft paper available है तो मैं इसके लगा दूँगी और उससे अच्छ लगा दूँगी इसे भी मैंने craft paper से wrap कर लिया है और ऐसे करके यह pieces मैं यहाँ पर लगा कर stick कर दूँगी तो ऐसे करके हमें इसे stick कर देना है तो इसे मैंने glue gun से ऐसे stick कर दिया है अब बारी आती है इसके अंदर जो मुझे drawers बराने हैं उसकी तो इसके लिए मैंने उसका जो मैंने कुछ cardboard के pieces cut कर लिये है जिस भी size का आपका box रहेगा उसके size का जब हम लोग partition कर लेते हैं तो इसके हिसाब से आप measurement लेके cardboard के pieces cut कर लीजिए तो मैंने उसी के हिसाब से cut कर लिया था और इसे भी मैंने craft paper से wrap कर लिया है हम देंगे इसे एक drawer का shape तो ऐसे करते हुए मैं मैंने stick करते हुए एक drawer बना लोगी और इसे हमें अंदर से भी मैं इसे अंदर से भी अच्छे से glue gun से stick कर दे रही हूँ और जो front portion था उसे मैंने यह मेरे पास में wallpaper था तो उसका use किया है और यहां पर यह wooden bead का use करूंगी मैं handle बनाने के लिए उसके जो drawer के knob रहते हैं उसे ब उसी का use किया है मैंने अब यह wooden के जो beads थे यह मेरे पास में कुछ बड़े साइज में कुछ चारपाची थे और अलग-अलग डिजाइन में थे तो मैंने उसे color कर दिया है और color करके मैंने ऐसे इने glue gun से stick कर दिया है तो यह भी organizer मेरा ready बढ़ते हैं आगे तो यह मेरे पास में कुछ जो मैंने कुछ दिन पहले मेरे बेटे के room का makeover का video शेयर किया था उसमें इस cardboard के box का कुछ पार्ट मैंने यूज किया था तो यह उसके cover है ऐसे ही रखे हुए थे और यह बहुत जादा मजबूत है तो इसे में wrap कर लूँगे म फेवी कॉल अच्छी तरीके से फेवी कॉल की help से इसे हमें stick कर देना है यह stick हो जाने के बाद में अंदर जो पार अंदर का जो हिस्सा है यहाँ पर भी मैं दूसरे design का wallpaper sorry gift paper लगा रही हूँ यह लग जाने के बाद में यह मेरे पास में PVC pipe है जो पानी के लिए हम लोग water supply के लिए जो use करते वही pipe है तो इसे मैं जितना मुझे height चाहिए उसके हिसाब से मैं इसे cut कर लूँगी तो ऐसे करके यहाँ पर मैंने जिस हिसाब से जिस size का मुझे चाहिए था उस size के हिसाब से इन्हें cut कर लिया है अभी यह बारी आती है आप चाहे तो इसे spray paint से भी color कर सकते है लेकिन मेरे पास में white spray paint था तो यहाँ पर मैंने acrylic color का use किया है acrylic color से इन्हें मैंने color कर दिया है अभी बारी आती है इस पर stick करने की तो जो छोटे pipe के तुकड़े थे उन्हें नीचे जो सबसे नीचे वाला shelf है वहाँ पर लगा दिया है मैंने तो इसे stick करने के लिए आ फेवी बॉन या फेवी क्विक या glue gun की help से भी आप इसे stick कर सकते हो तो यहाँ पर मैं ऐसे करते करते मेरे तीनों भी जो मैंने shelf बनाए है उन्हें stick कर दूँगी इन pipe की help से यह हो जाने के बाद में यह भी organizer मेरा ready है तो बढ़ते हैं आगे आगे लिए मेरे पास में अच्छा अच्छा बड़ा साइज का यह मेरे पास में box था थोड़ा damage हलका फुलका ही damage था किनारों से बाकी यह बहत बड़ा box था तो मैंने सोचा इसका एक अच्छा organizer बनाया जाए storage box बनाना था मुझे बहुत दिनों से तो यह यहाँ पर मैं gift wrap paper का use कर रही हूँ और यह gift wrap paper आपको कोई भी stationary shop में मिल जाएंगे 10-10 रुपए में मिल जाते हैं तो यहाँ पर मैंने इसे wrap कर दिया है इस gift wrap paper से और अंदर का हिस्सा है वहाँ पर थोड़ इसे इसे भी मैं gift wrap paper लगा दूँगी ताकि यह दिखने में अच्छा दिए अब यह लग जा अंदर के size के हिसाब से और इसे भी मैंने gift wrap paper से wrap करके ऐसे बना दिया है अभी इसे लगा देंगे अंदर के side में तो ऐसे मैंने इसे लगा दिया है अभी यह जितना बड़ा box है उसके उपर का मुझे cover cover बनाना था तो उसके हिसाब से मैंने यह cardboard का piece कट कर लिया है तो जितन बड़ा box था उससे थोड़ा मैंने बड़ा ही cut किया है ताकि यह जब हम लोग रखे तो थोड़ा table type में भी दीखे अच्छा दीखे उठाने में जब हम लोग इसे हटाए cover को हटा के कुछ रखना चाहें तो हम लोग रख सकते हैं तो हटा सके इसके हिसाब से मैंने थोड़ करने के लिए यह लगा दे रही हूँ मैं तो यहाँ पर लेश भी नहीं लगाई तो भी चलेगा और थोड़ आशा सुन्दर दिखने के नहीं यहाँ पर मैंने ऐसे बस बाकी तो मैंने simple ही रखा है ऐसे लेश लगा दी है तो दिखने में यह बहुत प्यारा भी दिख रहा ह हैं और यहाँ पर आप बहुत सारी चीजे स्टोर करके रख सकते हैं आप चाहे तो बेडरूम में इसका यूज कर सकते हैं कई पर भी इस और्गिनाइजर का यूज कर सकते हैं ऐसे करते हुए मेरे सारे ही और्गिनाइजर रेडी हो गए हैं इन कार्ड़ बोड के जो भी मै का कर दिखा दे रही हूं कि अगर आप इन्हें कही पर भी रखेंगे तो यह सुंदर ही दिखने वाले आप इसमें living room में जो भी सामान रहता है remote mobile charger और remote या छोटी मोटी जो भी चीजे रहती है extra की आप रख सकते हैं यह भी जो drawer वाला मैंने बनाया है इसमें भी देर सारी ची यूज मल्टी वेज में कर सकते हैं यह भी बहुत प्यारा दिख रहा है जो मैंने छोटा सा एक कबर टाइप में बनाया है जो इसका dressing room में या kitchen में आप कही पर भी यूज कर सकते हैं दिखने में सुंदर भी है और इसमें देर सारी चीजे भी ऑर्गिनाइज हो जाएगी तो यह तो मैंने अभी आपको living room में लगा कर दिखा रही हूँ सारे ही organizer अगर आप एक साथ में भी रखेंगे तो यह दिखने में सुंदर भी दिखने वाले हैं और आपकी बहुत सारी चीजे इसमें आ जाएगी और किसी को दिखने में खराब भी नहीं दिखेगा कि हमारी चीजे फैली है हम लोग कैसे बहुत सारी चोटी मुटी ऐसी चीजे रहती है जिने organize करने के लिए मुझे लगता है ऐसे organizer का यूज करना चाहिए जो फैली फैली चीजे रहती है तो उससे घर खराब भी दिखता है अगर हम लोग हाथ से ऐसे कोई organizer बना कर उनका यूज करते है तो दिखने में तो सुंदर दिखते ही है लेकिन इसके साथ में आपके घर की चीजे भी organize हो जाती है अभी यह सारे ही organizer में one by one आपको मेरे आने वाले video में कैसे मैं organize करती हूँ आपको देखने को जरूर मिलेगा मैं आपको दिखाते जाओंगे कि मैं इनका use कहां कहां करूंगी तो तो वो भी मैं आप लोगों के साथ में share करूंगी अभी तो मैंने आप लोगों के साथ में ये share कर दिया है कि आप किस किस तरीके से इनका use कर सकते हैं तो आप भी ऐसे करके अगर आपके घर में cardboard के boxes है तो उन्हें फेकने से अच्छा उसके ऐसे पैरे-पैरे ओर्गिनाईजर बनाईए और अपनी चीजों को ओर्गिनाईज कीजे और घर को भी सुन्दर बनाईए और जो यह मैंने बॉक्स वाला ओर्गिनाईजर बनाया है तो इसका आप बेडरूम में यूज कर सकते है जो बे करते हैं तो इसमें दिखने में भी सुन्दर दिखेगा इस पर आप बहुत सारी चीजे भी रख सकते हैं उपर में डेकॉरेटिव भी है और अंदर एक हमारा स्टोरेज भी है तो ऐसे करके यह था आज का वीडियो अगर पसंद आता है तो कोई भी चीज और कोई भी जगा पर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिएगा So friends, एथा आज का वीडियो I hope कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा आपके काम आएगा और अगर पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिए और मेरे चानल पर नए है तो सब्सक्राइब करना न भूले सब्सक्राइब भी कीजिए जैसे ही मेरे साथ में बने रहे है ऐसे ही एक इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ में फिर मिलेंगे तब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिली का दान रखिए फिर मिलेंगे बाए